हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो शिवालेर्णिंग फॉर मोर अप्डेट्स यूज लोग इन तो वेबसाइट www.shivalearning.in तो फ्रेंड्स इस लीडियो में मेरे पास लेटेस्ट न्यूट्स एम्स के स्टुडेंट्स के लिए और एक गुड न्यूज है क्योंकि 22nd यानि एक और नया एम्स जो है वो इस्टैबलिश होने वाला है हरियाना के रिवारी डिस्ट्रिक्ट में है तो वाइस यह हमारे सब्सक्राइब करें इस्टैबलिश्मेंट ऑफ दे प्रीमियर इन दे स्टेट विल प्रोवाइड एन अपॉर्चुनिटी फॉर्ट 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 पोस्ट्रेच्ट मेडिकल एज्यूकेशन इन ओल इट्स ब्रांचेश एन ओफिशिल स्पोग पर्सन ऑफ हर्याना गॉवर्ट साइट तो एक ऑफिशल स्पोग पर्सन हर्याना कोवर्ट के ऑफिशल स्पोग पर्सन ने बोला है कि ना इम चोई वो बनने वाला उसमाई यूजी और पीजी दोनुही मेडिकल एज्यूकेशन के लिए सीट चोई वो अवेलेबल होंगी तो वाइस दोसुबी सेकर्ड में ये एम्स बनने वाला है और इसका फांडेशन स्टोन कब लगने वाला है उसकी भी न्यूजी जल्दी आने वाली है मैं आपको अपडेट कर दूँआ उससे आज ही वो न्यूजी आ जाएगी और ये उतनी अच्छी और हेलपफुल न्यूज मेरे क्याल से जो इस बार इसका टैम्न दे रहे हैं एम्स 2019 अमई भी इसका एक्जाम दे रहे हैं उनके लिए नहीं होगी बड़ जो अभी 11-12 में हैं और अभी नीट की और एम्स की प्रपेरिशन करते हैं बच्चे स्टार् नए एम्स कतावित एम्स आगे बनने लग जाएं तो गाइस काफी सारी सीड्स मेडिकल के उसमें इंक्रीज हो रही है और अल्यूज हैं जो भी टिप्स है वो हमारे वीडियो सारी प्लेलिस्ट है उसमें बनी वी ओप लिंक आ रहे हैं आप वहां से उसे देख सकते हैं इसके लावा एक इंपोर्टेंट न्यूज यह लिखे भी है अनदर इंपोर्टेंट गवर्मेंट आफ इंडिया प्रोजेक्ट नेशनल कैंसर इंस्टिटूट ऑव बर्डसा डिस्टिक जचर दा फर्स्ट इंस्टिटूट इंडिया तो हैव प्रोटोन फैसिलिटी फॉल ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर इस सचाए लावा बर्डसा मैं जो एक नई फैसिलिटी जो इस्टार फशिलिटी पैसिलिटी नेशनल एन्ट इंडिया का प्रोटोन फैसिलिटी के साथ वह भी फुली फॉल मैं अले जो एक टुसे जिसिल alma और स्ब्रोट अनुंघ को एंडियारे है कि आने मेल टाइम में काफी इंक्रीज हो रही है मैडिकल सीट्स और एमस्की स्टूडेंट्स के लिए भी एस वेल एस गौर्मेंट मैडिकल कॉलिज भी काफी साल इंक्रीज हुए है इसके लाव मैं इसमें फाउंडेशन स्टोन कब लगने वाला है उसकी मैं आपको लेट इसकार झाल झाल झाल